हेलو दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको गर में प्लास्टिक की बार्टी है, उसमें वोटर लिकेज हो रहा है तो आप उसे घर पर आसानी से कैसे ठीक कर सकते हैं जी हाँ प्लास्टिक की बाल्टी हो प्लास्टिक का टब हो या फिर कोई प्लास्टिक की केन हो अगर उसमें वाटर लिकेज हो रहा है तो आप उसे घर बेठे आसाली से ठीक कर सकते हैं जिसके बारे में आज मैं आपको अपने इस वीडियो में चानकाई दूँगी पर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं तो देखिए आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक की बाल्टी बिल्कुल नई दिख रही है लेकिन इसमें वोटर लिकेज हो रहा है यह एक जगे से क्रे करना बताऊंगी उससे पहले में आपको इसमें पानी राल के दिखा देती हूं कि गहां से इसमें पानी लीक हो रहा है तो आप सब देख सकते हैं कि इस बाल्टी में से वोटर लिकेज हो रहा है बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इसे आपके एसी घर पे रिपेर करें आज इसी की बारे में आपको बताऊंगी लिए तो चलिए देखते हैं तो आप सब देख रहे हैं मेरे हाथ में एक स्टीक है इसे होट ग्लू स्टीक बोलते हैं चो मार्केट में एजीली अवलेबल है यह आपको 10 रुपे तक मार्केट में मिल जाएगे आसानी से तो आप उसे आप ले लिजिए और यह ओट ब्लू स्टीक है तो इसलिए हम ईसे गर्म करकर बाल्टी जहां पर भी होल हो यह जहां से भी वह हो रहे हूं उस पर लगाना है तो चलिए मैं आपको बताती हूं कि आप इसको कैसे लगाएं तो ये देखिए होट ब्लू स्टिक है इसे हम इस केंडल की सहायता से थोड़ा सा गरम करेंगे गरम होती ही मेल्ट होने लगेगी अब देख सकते और इसे हम जैसे ही मेल्ट होगी वैसे ही जहाँ पर भी केक ही या डेमेज है वहाँ पर लगाना स्टार्ट कर देगे इसको हम और गरम करेंगे रिमेल्ट होती जाती है आप उसे लगाते जाएए ये इजी ली जिपकती जाएए ये गर्म होगी तभी चिपकेगी अगर ये घर्म नहीं रहेगी ठंडी हो जाएगी तो नहीं चिपक पाएगी इसलिए से आप बार बार गर्म करते जाएए अब एक बात का भी आप ध्यान रखें कि आप जिस भी चीज पर चिपका रहें हैं ग्लु स्टिक को तो वह भी गीला नहीं होना चाहिए या फिर प्लास्टिक का टबस कुछ जो आपके प्लास्टिक है आप एक जीज पर त्राइ करें और नहीं होना चाही है जाए को अगर josख YOUR को प्लास्टिक के दो process कीश्व है या पर पर श्का ले हम देख लें कि सब जगें लग गई है कि नहीं लगई है ठीक से अब आप देख सकते हैं कि सब जगें पूरी जगह पर लग चुकी है तो अब हम इसे 10 मीट के लिए इसे ही छोड़ देंगे जिससे कि अच्छे से चिपक जाए तो आप इसे 10 मीट लिए इसी छोड़ देंगे अब 10 मीट हो चुके है और आप देख सकते हैं कि यह जो ग्लू स्टिक हमने लगाई थी यह अच्छी तरकी से सूप चुकी है फिक्स हो चुकी है अब मैं इसमें आपको पानी भरकर दिखाओंगी कि वोटर लिकेज हो रहा है नहीं तो चलिए देखते हैं पानी भरकर कि व अपर दिखिए अच्छे से लग गगई है वोटर लीकेज हो रहा है विल्कुल भी पानी नीचे नहीं गिर रहा है अब देख सकते हैं पहले जमेने आपको दिखाया था जब इसमें उटर ले को यह हो रा थाव मैंने नीचे मग राखा था उसमें कंटीनी हो वोटर कुंच नहीं हो रहा है आप देख सकते हैं तो यह बहुत ही आसान और सश्टा तरीका है जो मैंने आपको बताया है इससे आप घर पर आसानी से अपनी प्लास्टिक की बाल्टी हो, टब हो, केन हो, किसी भी चीज़ को आसानी से आप ठीक कर सकते हैं तो अगर आपको यह तरी का अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले